हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज हम करेंगे Hindi का निबंध जिसका नाम है मेरा पंजाब। तो इस निबंध के ज़रिए हम अपने पंजाब को और भी जानेंगे, ठीक है? तो देखते हैं। पंजाब को पांच पानियों की धरती कहा जाता है, किंतु विभाजन के बाद ये प्रदेश तीन पानियों की धरती ही रह गया। तो बच्चों, पहले क्या था कि पंजाब को पांच पानियों की धरती इसलिए कहा जाता था कि जहाँ पर पांच नदियाँ थी। कौन कौन सी थी? रावी, सतलुज, झेलम, चनाब और ब्यास, ठीक है। लेकिन जब विभाजन हुआ पंजाब और उसका पाकिस्तान का, तो उसमें कौन कौन सी नदियाँ रह गई पंजाब में? रावी, सतलुज और ब्यास, ठीक है। अभी पंजाब के पास सिर्फ तीन नदियाँ ही बहती हैं। एक नवंबर सन उन्नीस सौ साठ से पंजाब में से हरियाणा और हिमाचल प्रदेश अलग कर दिए गए, जिससे वर्तमान पंजाब और छोटा हो गया। वर्तमान पंजाब का क्षेत्रफल पचास हज़ार तीन सौ बासठ वर्ग किलोमीटर है तथा सन 2001 को जनसंख्या के आंकड़ों के अनुसार इसकी जनसंख्या 2.42 करोड़ है। गुरुओं, पीरों, पैगंबरों, ऋषियों, मुनियों की पंजाब की इस धरती ने भारत पर होने वाले प्रत्येक आक्रमण का सामना किया। आक्रमण मीन्स हमला। यूनान के सिकंदर महान के आक्रमण का तो पंजाबियों ने पंजाबियों ने खदेड़ दिया था, किंतु मोहम्मद गोरी के आक्रमण का आपसी फूट के कारण मुकाबला ना कर सके। राष्ट्रीयता की कमी के कारण जहां मुसलमानी शासन स्थापित हो गया, किंतु शूरवीरता, देशभक्ति पंजाबियों की रग रग में भरी रही। इसका परिणाम पंजाबियों ने पहले तथा दूसरे विश्व युद्ध में तथा सन उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ पैंसठ और 1971 के पाकिस्तान के हुए युद्धों तथा मई उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई कारगिल युद्ध में दिया। तो बच्चों, इसमें हमने बताना है कि पंजाब के ऊपर किन किन लोगों ने आक्रमण किया। सबसे पहले जो यूनान का सिकंदर था उसने आक्रमण किया, लेकिन वो हार गया था। उसके बाद जो मोहम्मद गोरी था उसने पंजाब के ऊपर आक्रमण किया, लेकिन तब पंजाब के मीन्स की जो इधर पंजाब में आपसी फूट के कारण मीन्स की वो सक्सेसफुल रहा, मीन्स उसको सफलता मिली, ठीक है। तो यहाँ पर फिर क्या हुआ, जब मोहम्मद गोरी ने आक्रमण किया तो उसके बाद मुसलमानी जो शासन था वो स्थापित हो गया था, ठीक है। लेकिन फिर भी पंजाबियों में देशभक्ति और शूरवीरता थी और उन्होंने अपनी शूरवीरता का जो परिणाम कहाँ पर दिया था? दूसरे विश्व युद्ध में और पहले विश्व युद्ध में। उसके बाद जब विभाजन हुआ तो विभाजन के बाद जो हम पाकिस्तान के साथ युद्ध हुए नाइनटीन फोर्टी एट को, नाइनटीन सिक्सटी फाइव को और नाइनटीन सेवेंटी वन को, ठीक है, उन्होंने भी मीन्स की इन युद्धों में पंजाबियों ने मीन्स की अपनी शूरवीरता को दिखाया, ठीक है ना। और एक युद्ध था 1999 में जो कारगिल का युद्ध हुआ था। नेक्स्ट है, पंजाबी लोग दुनिया के कोने कोने में फैले हुए हैं। वहाँ उन्होंने अपने पश्चिमी स्वरूप की दाग जमा दी है। पंजाब के किसान देश में सबसे अधिक अनाज देते हैं। इसका कारण यहाँ की उपजाऊ भूमि, आधुनिक कृषि तकनीक तथा सिंचाई सुविधाओं का विस्तार है। यहाँ की मुख्य उपज गेहूँ, कपास, गन्ना, मक्की और मूंगफली आदि है। सब्जियों में आलू, मटर की पैदावार के लिए पंजाब जाना जाता है। पंजाब में औद्योगिक क्षेत्र में भी काफ़ी उन्नति की है। लुधियाना हौजरी के सामान के लिए, जालंधर खेलों के सामान के लिए, अमृतसर सुनी सॉरी सूती व ऊनी कपड़ों के उत्पादन के लिए जाने जाते हैं। मंडी गोबिंदगढ़ इस्पात उद्योग तथा नंगल और बठिंडा खाद बनाने के कारखानों के लिए जाने जाते हैं। अब नेक्स्ट है, शिक्षा के प्रसार के लिए पंजाब देश भर में दूसरे नंबर पर है। पंजाब में छः विश्वविद्यालय, सैकड़ों कॉलेज और हजारों स्कूल हैं। पंजाब की इस प्रगति के कारण इस प्रदेश में प्रति व्यक्ति की औसत आय बीस से तीस हजार वार्षिक है। गुरुओं, पीरों, महात्माओं और वीरों की ये धरती उन्नति के शिखरों को छू रही है, ठीक है। तो ये था हमारा निबंध मेरा पंजाब। आशा करती हूँ कि आपने इसमें ज़रूर कुछ सीखा होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ भी शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।